प्रेमचंद का एक चित्र मेरे सामने है पत्नी के साथ फोटो खिचा रहे हैं नमस्कार वच्चो आज का हमारा पाठ है प्रेमचंद के फटे जूते और हरी शंकर परसाई जी ने इसे अत्यांत रोचक भाशा में लिखा है लेखक ने कहा कि प्रेमचंद का एक चित्र उनके सामने है उस चित्र में वे पत्नी के साथ फोटो खिचवा रहे हैं उन्होंने अपने सीर पर मोटे कपड़े की एक टोपी पहन रखी थी कुर्ता और धोती पहनी हुई थी जिसे कि पुराने समय में लोग पहना करते थे कानों के साथ का भाग कुछ चिप्टा हुआ था और गालों की हड़िया कुछ उबरी हुई थी किन्तु उनकी मूछें काफी घनी थी जिससे उनका चेहरा भरा भरा सा दिखाई दे रहा था उन्होंने कैनवास के जूते पहन रखे थे और उसके फीते जो थे वो सही तरीके से लापरवाही से बांदे वे थे और जो बांदने की जो रसियां होती है जूते की उन पर लोहे की पत्री निकल आई थी और यही कारण था कि जूते के सुराख में उन्हें डालने में कठेनाई होती थी इसलिए जैसे तैसे उन्हें बांद लिया गया था उनके दाहीने पाउं का जूता तो ठीक है यानि राइट जो पैर है उसका जूता ठीक है लेकिन लेफ्ट का कुछ फटा हुआ जूता था और उसमें आगे की और एक बहुत बड़ा छेद हो गया था जिसमें से उनकी उंगले बहार दिखाई दे रही थी और यह सब लेखक इसलिए बता रहा है कि सहित्ते कारों की उस समय जो है कैसी दशाती यह है वर्नन करने के लिए यहां पर लेखक ने बताया है और प्रेम च कहते हैं कि जब उन्हें ऐसा दिखाई दिया तो उन्हें यह बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लेगी लेखक को और लेखक को थोड़ा क्रोध आया कि क्या फोटो खिचवाना ही था तो ठीक से जूते ना पहन लेते फोटो ने खिचवाने से क्या बिगड़ जाता यहनी क और प्रेमचंद जी पत्नी की बात को टाल नहीं सकते थे इसलिए उन्होंने यह का होगा कि अच्छा चल भी कहकर फोटो खिचवाने के लिए बैठ गए होगे किन्तु दुख की बात यह है कि आजमी के पास फोटो खिचवाने के लिए भी कोई अच्छा जूता ना हो यहा है लेखक की विवश्टा प्रेमचंद की विवश्टा पर विचार करता है और कहता है कि मैं तुम्हारी फोटो देखते देखते तुम्हारे दुखों को अनुभव कर रहा हूं मैं हैसूस कर रहा हूं कि तुम कितने दुखी होगे और मेरा मन रोने को कर रहा है अर्थात ल उनकी मजबूरी समझ में आ जाती है प्रेमचंद जी की और उनकी आखों में जो दर्द है उसे देख करके रोने का मन लेखक करता है यहाँ पर प्रेमचंद के व्यक्तित्व की साधगी की और संकेत किया है और उनके पास जो अभाव है जीवन के प्रेमचंद जी के पास उनक तो टो फोटो खीच्वाना पुन सब्सक्राइब एक है है नभी जाते के ये कि तुम फोटो के मैं ये को नहीं समज़ते हो कि लोग फॉटो देखकर ही बसी कि मैं का आकलन करते नहीं स्सão हैं यो फिर कहता है कि अगर तुम्हारे पास जूटे नहीं थी तो तो किसी से अच्छे जुत्ते मांग लेते, फिर वैबेंगे करता है, लोगों पर कटक्ष करता है, कि लोग तो मांगा हुआ कोट पहन करके दुला बन जाते हैं, लोग तो मांगी हुई कार से बारात में चले जाते हैं, जिससे लोगों की नजरों में शान्शोकत बढ़ यहां तक कि लोग फोटो खीचवाने के लिए दूसरों की वीबी भी मांग लेते हैं, अर्थात दूसरे की वीबी के साथ फोटो खीचवा लेते हैं, और तुम हो कि तुम से तो जूते भी नहीं मांगे गई, इसलिए फिर वापपस प्रेम चंद जी को कहता है, कि तुम त गंदे आदमी की भी फोटो में खुश्बू दिखाई देती है, गंदे से गंदे आदमी भी बंसमर के करके फोटो की चुआते हैं, अब तक कि वे फोटो में सुन्दर लगें, यहां पर फिर से हम प्रेम चंद जी की साथगी को देख सकते हैं, और दिखावे की जो प्रव आने की मिल जाती है, जूते पांच रुपे से कम के नहीं मिलते, यहनी कि टोपी की कीमत जूतों से बहुत सस्ती है, जूता हमेशा टोपी से कीमती रहा है, और अब तो कीमत और भी बढ़ गई है, एक जूते के बदले पत्चीसों टोपियां निचावर करते हैं, अर्थात एक जूते की कीमत में 25 टोपियां खरीदी जा सकती है, जिबकि जूतों की अपेक्षर टोपी का स्थान उचा है, यहनी अधीक सम्मानिय होना चाहिए, लेकिन जो चीज सम्मानिय नहीं है, वह अधीक कीमती है, यहाँ पर फिर से वहवेंगे कर रहा है, जो चीज इतनी कीम कीमती नहीं है, उसकी कीमत जादा है, और टोपी सर पर रहती है, तो भी कीमती नहीं है, टोपी और जूते की कीमत का अंतर बता करके, यहाँ पर समाच में व्याप्त, उचाही और निचाही का जो समान का फर्क है, उस पर लेकिक ने वेंगे किया है, टेम चंद की आर्थिक जूता भी अच्छा नहीं है, अर्थात मेरी आर्थिक दशा भी अच्छी नहीं है, दिखने में मेरा जूता उपर से अच्छा लगता है, किन्तु जैसा दिखाई देता है, वास्तब में वैसा नहीं है, यनि कि मेरी आर्थिक दशा देखने भर के लिए अच्छी है, मैंने त सकत मिट्टी आने पर तो रगड़ खाने पर खुन भी बेहने लगता है उठे से और इस तरह से पूरा तला गिर जाएगा तो पूरा पाम ही जख्मी हो जाएगा फिर से वह कहता है कि आर्थिक दूरदश्चा जो है उपर से अच्छी दिखाई देती है लेकिन उसे छुपान यहाँ पर प्रेमचंद की देहिनी आर्थिक दश्चा के साथ साथ खुद की जो दश्चा है उस पर भी उन्होंने कुछ परदा डालते हुए परदा डालने की प्रकरती जो है उनकी प्रवर्ती है उस पर वेंगे किया है लेखक की भाषा काफी सरल है फिर भय बताता है कि प्रेमचंद जीवन में परिस्तितियों से समझोता नहीं कर सके और यहीं उनकी सबसे बड़ी कमी थी क्योंकि समझोता करने वाले लोग सुखी जीवन जीते हैं और जो लोग समझोता नहीं करते हैं उन्हें जीवन में कष्ट उठाने होते हैं और यही कमचोरी प्रेमचंद के प्रमुख उपन्यास गोदान में भी दिखाई देगी जिसका हीरो जो था होरी था होरी है इसका हीरो का नम वैं कभी भी समझोता नहीं कर सका और नेम धरम की पालना उसके जीवन की कमजोरी बनी रही हमेशा के लिए नेम धरम उसके लिए ब लगता है कि उनके लिए शायद ये है नेम धरम बंधन नहीं अपितु मुक्ति थी नेम धरम किसे कहता है अपने नियमों पर जो लोग बने रहते हैं करतवे का जो पालन करते हैं उसे नेम धरम बोलते हैं लेखक ने उनकी जो फटी हुई जूते से जो बहार अंगली करती हुई सी लगती है कि जिस वस्तु से तुम घ्रना करते हो वो उसकी तरफ तुम हाथ से नहीं पाउं की संगली से संकेत करते हो यह वह प्रतीक है समाज में व्याप्त गुराई की और संकेत करने का अभी नेम धरम का पालन जो है प्रेम चंद के लिए उसकी मजबूरी नहीं है बलकि उसका करतवे है उसे बोज नहीं लगता है नियमों में या करतवे का पालन करना किसी के दबाव में आकर के वह करतवे का पालन नहीं करता है बलकि उसके लिए खुश अनुभव करता है इसलिए नेम धरम उसके लिए कोई बंधन नहीं है मुक्ति है नेम धरम पसंद करता है और अरोपनी जोसकी आर्थिक दशा है उसका जिम्हेदार होने का उसमें कोई गं नहीं है इस लिए twee हमेशा अपने जीवण की जो दूरदशा है उसे दूरःशा नहीं मानता है और उसे खुश रहता है नेमधरम का पालन करना उसे अत्यंत पसंद है इस प्रेकार से आज मैंने आपको यह है अगर आपको इससे सम्मंदित गाइड बुक लेनी है जिसमें मैंने multiple choice questions भी आपको वहाँ पढ़ाए थे तो आप मैंने आपको seller का number दिया है description box में आप वहाँ से ले सकते हो काफी बच्चों ने इसका नाम भी पूछा था और हमने बताए भी है हर बार सारे comments का जवाब देना संभाव नहीं हो पाता है हमने ने books के नाम भी बताए थे इसमें दो तरह की guide आपको मिलती है एक mbd और एक दीपक दोनों के लिए आप seller से contact कर सकते हैं यह आपको अपलब्द ना हो थेंक यू for watching